नमस्कार दोस्तों, आज रात साल का आखिरी चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है। आपको बता दें कि ब्रह्मांड में कई खगोलीय घटनाएँ होती रहती हैं और इन घटनाओं में से ही एक घटना चंद्र ग्रहण कहलाता है। दरअसल चाँद पर लगे या सूर्य पर ग्रहण जब लगता है तो दुनिया भर के लोगों का ध्यान इस विषय पर एकत्रित हो जाता है। आपको बता दें कि कई ऐसी संस्कृतियाँ हैं जिनमें चंद्र ग्रहण आध्यात्मिक और रहस्यमय महत्व रखता है। इसके अलावा मॉडर्न एस्ट्रोनॉमर और वैज्ञानिक उत्सुकता से चंद्र ग्रहण का अध्ययन और विश्लेषण करते हैं ताकि हम तक पृथ्वी चंद्रमा प्रणाली के बारे में अधिक जानकारी पहुँच सके। आपको बता दें कि चंद्र ग्रहण एक खगोलीय घटना है जो तब घटित होती है जब पृथ्वी चंद्रमा पर अपनी छाया डालती है। हालाँकि चंद्र ग्रहण हमेशा दुनिया के सभी हिस्सों से दिखाई नहीं देते हैं। ऐसे में आज यानी 28 अक्टूबर 2023 को लगने वाला चंद्र ग्रहण इस साल का आखिरी चंद्र ग्रहण होगा। जानकारी के लिए बता दें कि चंद्र ग्रहण तीन प्रकार के होते हैं। इन्हें आंशिक चंद्र ग्रहण, पूर्ण चंद्र ग्रहण और उपछाया चंद्र ग्रहण कहते हैं। अब सबसे पहले बात करें आंशिक चंद्रग्रहण की, तो इस चंद्रग्रहण में चंद्रमा के केवल एक हिस्से पर छाया पड़ती है। वहीं पूर्ण चंद्रग्रहण में संपूर्ण चंद्रमा पर छाया पड़ती है। जिसके बाद गौर करें उपछाया चंद्रग्रहण पर, तो बता दें कि उपछाया चंद्रग्रहण में चंद्रमा पृथ्वी की छाया से होकर गुजरता है, जो कम अंधेरा वाला क्षेत्र होता है। वहीं नासा के मुताबिक आंशिक चंद्रग्रहण सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा के इम्परफेक्ट अलाइनमेंट के परिणाम स्वरूप चंद्रमा पृथ्वी की छाया के केवल एक भाग से होकर गुजरता है। इस दौरान पृथ्वी की छाया एक समय तक बढ़ती है और फिर चंद्रमा को पूरी तरह से ढके बिना घट जाती है। अब जैसा कि आज इस साल का आखिरी चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है, ऐसे में इस चंद्र ग्रहण का प्रभाव भारत पर भी देखने को मिलेगा। बता दें कि नासा के अनुसार यह चंद्र ग्रहण शनिवार 28 अक्टूबर 2023 को शून्य दशमलव एक दो दो के अम्ब्रल मैग्नीट्यूड पर होगा। ऐसे में नासा के मुताबिक ये ग्रहण एशिया, ऑस्ट्रेलिया, यूरोप, उत्तरी अमेरिका और दक्षिण अमेरिका में दिखाई देगा। वहीं भारतीय जानकारों के मुताबिक 2023 का आंशिक चंद्र ग्रहण भारत में 28 अक्टूबर 2023 को दिखाई देगा। ऐसे में ये ग्रहण 28 अक्टूबर को भारतीय समयानुसार रात्रि ग्यारह बज के बत्तीस मिनट पर शुरू होगा और 29 अक्टूबर को सूर्योदय से पहले दो बज के चौबीस मिनट पर समाप्त होगा। ऐसे में अगर पंचांग के अनुसार चंद्र ग्रहण के समय पर गौर करें तो चंद्र ग्रहण का शुरुआत पूर्वाह्न एक बज के छह मिनट पर होगा, जबकि यह ग्रहण पूर्वाह्न दो बज के बाईस मिनट पर समाप्त होगा। ऐसे में बता दें कि इस चंद्र ग्रहण की अवधि एक घंटा सोलह मिनट और सोलह सेकंड की होगी। बता दें कि पंचांग में कहे अनुसार चंद्र ग्रहण का सूतक काल नौ घंटे या तीन प्रहर तक रहता है। ऐसे में आज के इस चंद्र ग्रहण के सूतक काल का शुरुआत 28 अक्टूबर 2023 को दोपहर दो बज के बावन मिनट पर हो गया है, जो दो बज के बाईस मिनट पर पूर्वाह्न उनतीस अक्टूबर 2023 को समाप्त होगा। अब फिलहाल ये थी जानकारी चंद्र ग्रहण और सूतक काल के समय के बारे में। लेकिन इसके बाद ज्यादातर लोगों के मन में ये सवाल होता है कि ग्रहण के दौरान क्या करें और क्या ना करें, जिससे कि इस ग्रहण का दुष्प्रभाव उनके और उनके परिवार के ऊपर ना पड़े। ऐसे में सबसे पहले बात करते हैं उन कार्यों के बारे में जिसे आप चंद्र ग्रहण के दौरान कर सकते हैं। सबसे पहले आप चंद्र ग्रहण के दौरान मंत्र जाप करें या भगवान का ध्यान करें। इसके अलावा धार्मिक ग्रंथ पढ़ें। आप योग या प्राणायाम जैसी आध्यात्मिक गतिविधियों में संलग्न रह सकते हैं। इसके अलावा ग्रहण के अच्छे प्रभाव के लिए जरूरतमंदों को दान दें अथवा जरूरतमंदों की मदद करें। अब फिलहाल ये जानकारी हो गई कि आप ग्रहण के दौरान क्या कर सकते हैं, लेकिन इसके बाद अब गौर करने वाली बात है कि आपको ग्रहण के दौरान किन कार्य को करने से परहेज करना चाहिए।
ऐसे में आपको बता दें कि ग्रहण के दौरान किसी भी भोजन या पेय पदार्थ का सेवन न करें। आपको इस बात का खास ध्यान रखना होगा कि सूतक काल के दौरान आपके घर की गर्भवती महिलाएं घर से बाहर ना निकले। इसके अलावा तेल मालिश से परहेज करें, यानी अपने या अपने किसी परिवार के सदस्य का मालिश न करें और ना होने दें। इसके बाद आप पानी पीना, दांत साफ करना और बालों में कंघी करने जैसे कामों को न करें। इन सब के अलावा अगर आप नए उद्यम या परियोजना शुरू करने का मन बना रहे हैं तो ग्रहण काल में भूलकर भी ऐसा ना करें।